गुड मॉर्निंग ऑल स्टूडेंट्स आज हम डिस्कस करेंगे अपने टॉपिक Delhi sultanate में नेक्स्ट वंश खिलजी वंश का। खिलजी वंश में मैक्सिमम पाँच शासक हुए। पहला जलालुद्दीन फिरोज खिलजी, अलाउद्दीन खिलजी, शिहाबुद्दीन उमर, कुतुबुद्दीन मुबारक शाह खिलजी और नसीरुद्दीन खुसरो खान। लेकिन हम अपने सिलेबस के अकॉर्डिंग तीन शासक का डिस्कस करेंगे, तीन शासक को डिस्कस करेंगे, जलालुद्दीन फिरोज़, अलाउद्दीन खिलजी और कुछ थोड़ा सा जो टॉपिक है हमारा शेष बचा हुआ वो है शिहाबुद्दीन उमर के बारे में। तो सबसे पहले बात करते हैं कि खिलजी वंश कब से कब तक रहा। तो खिलजी वंश कहा जाता है कि जो इसका काल था वो बारह सौ नब, बारह सौ नब्बे से तेरह सौ बीस बीस के बीच में खिलजी वंश आया। ये कहा जाता है कि बलबन की मृत्यु के बाद दिल्ली में कुछ समय के लिए अव्यवस्था फैल जाती है और सत्ता प्राप्त करने के लिए तुर्क तथा खिलजी अमीरों में प्रयास हमेशा होते रहे। लेकिन इस संघर्ष में खिलजी सरदार जलालुद्दीन फिरोज सुल्तान बनने में सफल होता है और वही जो जलालुद्दीन फिरोज खिलजी है, वह इस वंश का, खिलजी वंश का संस्थापक कहलाता है। जलालुद्दीन खिलजी ने किलेखोरी को अपनी राजधानी बनाया था। जलालुद्दीन खिलजी ने सत्ता का दरवाज़ा सर्वहार वर्ग के लिए खोल दिया था। किसी भी प्रकार का कुछ भेद, भेदभाव नहीं था। और जलालुद्दीन खिलजी ने, इनका पूरा नाम है जलालुद्दीन फिरोज़ खिलजी, थोड़ा मिसटाइप हो गया है। तो जलालुद्दीन खिलजी को भारतीय इतिहास में नवीन मुसलमान भी कहा जाता है। पहली बार दक्षिण भारत का अभियान Delhi sultanate के इतिहास में जलालुद्दीन खिलजी के काल में ही हुआ था। इसी के काल में अलाउद्दीन खिलजी ने देवगिरी के शशाक के शासक रामचंद्र देव को पराजित किया और काफ़ी धन लूटा। देवगिरी के अभियान से वापस लौटते समय अपने भतीजे के स्वागत हेतु जलालीकुंडा कड़ा पहुँचा, जहाँ पर उसके भतीजे अलाउद्दीन खिलजी ने उसकी हत्या कर दी। जो फिरोज फिरोज खिलजी था, जलालुद्दीन फिरोज खिलजी फिरोज खिलजी का ही भतीजा अलाउद्दीन खिलजी था और वह सत्ता प्राप्त करने के लिए अपने चाचा यानी कि जलालुद्दीन फिरोज फिरोज खिलजी की हत्या कर देता है और नेक्स्ट जो शासक बन के बैठता है वो था अलाउद्दीन खिलजी। और अलाउद्दीन खिलजी बारह सौ छियानवे में सिंहासन प्राप्त करता है। अब बात करते हैं अलाउद्दीन खिलजी, जो बारह सौ छियानवे से तेरह सौ सोलह तक शासक, शासन किया। तो अलाउद्दीन खिलजी का जन्म बारह सौ छाछठ से बारह सौ सड़सठ के बीच में हुआ था और इसके पिता का नाम शिहाबुद्दीन खिलजी था, जो कि जलालुद्दीन फिरोज खिलजी का भाई था। और इनके पिता की अकाल मृत्यु हो जाती है, हो जाने के कारण ही जो संरक्षक हुआ अलाउद्दीन खिलजी का, वो उसका चाचा जलालुद्दीन फिरोज खिलजी ही था और उसी के संरक्षक, संरक्षण में उसने बाल्यावस्था में ही नियमित शिक्षा और जो अलाउद्दीन निरक्षर, अलाउद्दीन ये भी कहा जाता है कि अलाउद्दीन खिलजी पढ़ा लिखा नहीं था, निरक्षर था, फिर भी वह अत्यंत प्रतिभावान था। उसकी प्रतिभा से प्रभावित होकर जलालुद्दीन ने अपनी पुत्री का विवाह उससे किया था। यह जो जलालुद्दीन खिलजी जलालुद्दीन खिलजी के सामने दो उद्देश्य रखे गए थे। पहला था कि सिकंदर की तरह विश्व विजय करना और वह नया धर्म चलाना, ये इसके दो उद्देश्य थे। सब उसके, उसने अपने सिक्कों पर सिकंदर सानी भी लिखवाया था तथा उसने दोनों अभियान दिल्ली के कोतवाल अलाउल मुल्क के कहने पर त्याग किए थे। नेक्स्ट बात करते हैं कि अलाउद्दीन की जो उसकी कृषि नीति थी, कृषि नीति में ये चीज़ है कि अलाउद्दीन खिलजी ने उपज की पैदावार का पचास परसेंट भूमि कर लेना निश्चित किया था। अलाउद्दीन खिलजी ने भूमि की इकाई, भूमि की इकाई बिस्वा का चलन शुरू किया था, क्योंकि पहले क्या था, चार साठ वर्ग गज का एक बीघा होता था, लेकिन अलाउद्दीन खिलजी ने भूमि की इकाई बिस्वा का चलन शुरू किया था। अलाउद्दीन खिलजी ने घरी कर तथा चरी कर दो नए कर भी लगाए थे। उसने खम्स, खम्स मीन्स होता है लूट का माल, जो लूटने के बाद जो लूटने के उपरांत जो माल प्राप्त होता है उसे खम्स कहते हैं। तो उसने खम्स का साढ़े चार, चार बटे पाँच भाग अपने नियंत्रण में रखा तथा एक बटे पाँच भाग सेना पर खर्च किया था। सेना की अगर बात की जाए तो सैनिक सुधार जो इसके थे अलाउद्दीन खिलजी के, अलाउद्दीन खिलजी की विजय का जो श्रेय है उसकी सुसंगठित सेना को ही जाता है। अलाउद्दीन ने एक विशाल अस्थायी सेना का भी संगठन किया था। उसकी सेना में लगभग चार लाख पचहत्तर हजार सैनिक थे। सैनिकों की नियुक्ति उनकी घुड़सवारी, शस्त्र चलाने की योग्यताओं के आधार पर की जाती थी और जो सैनिकों को नगद वेतन देने की प्रणाली अपनाई गई थी इसी काल में, और घोड़ों पर दाग लगाने की व्यवस्था भी प्रारंभ की गई थी। और अलाउद्दीन के जो सेनापति था मलिक काफूर, इसकी हम नेक्स्ट स्लाइड में डिस्कस करेंगे। तो उसने अमीरों के मेल मिलाप व वैवाहिक संबंधों पर भी रोक लगा दी। अलाउद्दीन खिलजी के समय में सर्वाधिक छः बार मंगोल आक्रमण हुआ था, फिर भी उसने उनका सफलतापूर्वक दमन किया था। जब जलालुद्दीन खिलजी आते हैं तो उस टाइम भी फिरोज खिलजी के समय में भी मंगोल नेता जो था हल, हलाकू, कहीं कहीं पे हलाकू भी है, कहीं कहीं पे हलामू भी नाम दिया गया है। तो हलामू के जो पुत्र था उसका पोता अब्दुल्ला का आक्रमण बारह सौ बारह सौ बानवे ईस्वी में हुआ था। फिरोज ने जो फिरोज शाह फिरोज खिलजी थे तो फिर जब से खिलजी वंश आया था तभी से मंगोलों का आक्रमण होना प्रारंभ हो गया था। हालाँकि मंगोल का जो आक्रमण था वो बलबन के ही टाइम से मंगोल का आक्रमण होने लगे थे, लेकिन यहाँ पे क्या था वो बराबर मंगोल जो थे बराबर आक्रमण कर रहे थे। तो इसी बीच खिलजी वंश में जो फिरोज शाह खिलजी के समय में हुआ था, तो फिरोज खिलजी ने किया कि सिंधु नदी के किनारे अब्दुल्ला को पराजित किया था। हाँ, सिंधु नदी के किनारे अब्दुल्ला को पराजित किया था और उसने फिरोज के साथ संधि कर दिल्ली में मिल गई थी। फिर उसी टाइम उस, उसी टाइम चंगेज़ वंश का भी उलूग खान के साथ अपनी पुत्री का विवाह कर दिया था। चंगेज़ वंश का उलूग ने, जो उलूग था, उलूग के चार चार हज़ार समर्थकों ने इस्लाम धर्म स्वीकार कर लिया था तथा नवीन मुस्लिम के रूप में विख्यात हुए थे। वह दिल्ली के मुगलपुर में बस गए। वर्तमान में यह स्थान जो मंगोलपुरी के नाम से अभी भी क्या है, प्रसिद्ध है। तो ये था कि मंगोलों का आक्रमण हमेशा से बलबन के बलबन के टाइम से ही होने लगे थे और अलाउद्दीन खिलजी ने क्या सफलतापूर्वक इनका दमन किया था। गुजरात अभियान की अगर बात की जाए तो गुजरात अभियान के समय वहाँ का जो राजा था राय कर्णदेव था, जिसकी राजधानी अहिलवाड़ा थी। इस अभियान में तुर्क सेना का नेतृत्व उलूग खान तथा नुसरत खान ने किया था। गुजरात के बिना किसी युद्ध के जीत लिया गया, गुजरात को जैसे बिना युद्ध के ही जीत लिया गया था, क्योंकि रायकर्ण ने बिना युद्ध किए देवगिरी के शासक रामचंद्र देव के यहाँ शरण ले ली थी। गुजरात अभियान में अलाउद्दीन खिलजी को मलुक, मलिक काफूर मिला था, जिसे हज़ार दिनारी भी कहा जाता है। बात करते हैं मलिक काफूर कौन था, तो मलिक काफूर जो खंबात बंदरगाह के आक्रमण के दौरान ही नुसरत खान, नुसरत खान जो था एक हिंदू हिजड़ा दास के रूप में प्राप्त हुआ था, जो नुसरत खान था, जिसका नाम आगे चल के मलिक काफूर रखा गया था। जो नुसरत खान था, ठीक, उसी का नाम मलिक काफूर रखा गया था। इसे एक हज़ार स्वर्ण दिनारों में खरीदा गया था, इसलिए इसे हज़ार दिनारी भी कहा जाता है। जो मलिक काफूर, मलिक काफूर ने, ने अलाउद्दीन खिलजी के दक्षिण अभियानों में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। मलिक काफूर को एक और नाम की उपाधि दी गई थी, वो नाम है, इसमें मैंने ऐड नहीं किया है, उसे आप कहीं नोट डाउन कर लेना कि मलिक काफूर को ताजुल मुल्क काफूरी के उपाधि भी प्राप्त की गई थी और अलाउद्दीन की दक्षिण विजय का श्रेय भी मलिक काफूर को ही जाता है। मलिक काफूर ने सर्वप्रथम दक्षिण के राज्य देवगिरी पर आक्रमण किया था। और अगर कोहिनूर की बात की जाए तो जो तेलंगाना अभियान हुआ था, तेलंगाना अभियान के समय ही वहाँ का जो शासक था रुद्रदेव द्वितीय, उसी ने मलिक काफूर को विश्व प्रसिद्ध कोहिनूर हीरा भेंट किया था, जिसे काफूर ने अलाउद्दीन को भेंट किया गया। मलिक काफूर को रुद्र प्रता रुद्रदेव द्वितीय ने दिया था और वही कोहिनूर हीरा मलिक काफूर ने लाकर अलाउद्दीन खिलजी को दिया था, भेंट किया था। नेक्स्ट बात हम करते हैं रथ, रणथंभौर अभियान की। तो रणथंभौर का किला एक शक्तिशाली किला था जिसे जीतने, जीते बिना पूरे राजस्थान को जीतना कठिन था। उस समय वहाँ का राजा हम्मीर देव हम्मीर देव के मंत्री रणमल के रणमल के विश्वासघात करने से वह हार गया तथा राजपूत स्त्रियों ने आग में जलकर जौहर व्रत का पालन किया। जैसे उन्हें जलकर मरना स्वीकार था, लेकिन किसी की गुलामी करना मंजूर नहीं था। चित्तौड़ अभियान, रणथंभौर के बाद जिस किले को जीता गया वह चित्तौड़ का था। उस समय वहाँ के राजा राणा रतन सिंह थे, जो कि पूरे मेवाड़ के राजा थे। गुजरात जाते समय राणा रतन सिंह ने अलाउद्दीन को रोका था तथा अतः इस बात का बदला लेने हेतु अलाउद्दीन ने हमला किया था। और जो चित्तौड़ की जो रानी थी पद्मिनी, आप इससे वाकिफ़ ही होंगे, आप जानते होंगे रानी पद्मिनी की कथा बहुत मशहूर है, इस पर बुक भी लिखी गई है। तो रानी पद्मावती को प्राप्त करना भी अलाउद्दीन खिलजी का उद्देश्य था, परंतु उसने जौहर कर लिया था। जैसे जब रानी पद्मिनी की यह कहानी बहुत फेमस है, तो पद्मिनी की कहानी जो कथा है मुख्य का जो उसका आधार है वो पंद्रह सौ चालीस ईस्वी में मलिक मोहम्मद जायसी द्वारा लिखित, जो मलिक मोहम्मद जायसी द्वारा लिखित काव्य ग्रंथ पद्मावत है, ठीक है। पद्मिनी राणा रतन सिंह की अत्यंत सुंदर पत्नी थी। जो जब पद्मावत के अनुसार, ये सब मलिक मोहम्मद जायसी के अनुसार ये चीज़ है, उनकी जो बुक पद्मावत में, तो इसके अनुसार जो पद्मावत के अनुसार अलाउद्दीन का चित्तौड़ पर आक्रमण करने का प्रमुख कारण पद्मिनी को प्राप्त करना था। जब अलाउद्दीन खिलजी चित्तौड़ के किले को का घेरा डाला था तो उसने ये शर्त रखी थी कि वह पद्मिनी की एक झलक देख लेगा तो वह वापस चला जाएगा। राणा ने भी यह शर्त स्वीकार कर लिया था। अलाउद्दीन को किले में लाया गया तथा एक दर्पण एक दर्पण के द्वारा उसे रानी पद्मिनी की झलक दिखाई गई थी। ये कहानी जो है, कथा जो है वो पद्मावत के अनुसार है। अब इसके पीछे क्या कैसा क्या है ये चीज़ नहीं पता, बस ये है जो मलिक मोहम्मद जायसी की जो संग्रह है बुकों का, उसके अनुसार ये चीज़ है कि वो बस उसको देखने के लिए, रानी पद्मिनी को देखने के लिए चित्तौड़ पर आक्रमण किया था। अलाउद्दीन खिलजी का दक्षिण भारत का अभियान, तो दक्षिण भारत की विजय का एकमात्र उद्देश्य यह था कि भारी धन संपदा पर कब्जा किया जाना था। और दक्षिण भारत की विजय अभियान का मुख्य श्रेय मलिक काफूर को जाता है और हमने मलिक काफूर को लास्ट स्लाइड में डिस्कस कर लिया है। दक्षिण भारत में अगर देवगिरी अभियान में वहाँ का शासक चंद रामचंद्र देव पराजित हुआ, परंतु रामचंद्र देव के साथ सम्मानजनक व्यवहार किया गया था। वह अलाउद्दीन खिलजी का मित्र बन गया था और 1309 में मलिक काफूर ने तेलंगाना के क्षेत्र पर आक्रमण किया तथा उस समय वहाँ का जो शासक था वो था जिस वही जो जिसने कोहिनूर का हीरा उसे भेंट किया था, प्रताप रुद्रदेव द्वितीय। और उसने सोने की मूर्ति तथा कोहिनूर हीरा देकर काफ मलिक काफूर के सामने आत्मसमर्पण किया था। मदुरै के पांड्य वंश, जो पांड्य वंश पर मलिक काफूर ने अधिकार किया था।
अब लास्ट जो आते हैं कुतुबुद्दीन मुबारक शाह खिलजी, इनका कुछ इतना श्रेय नहीं जाता, बस तेरह सौ सोलह से बीस के बीच में इन्होंने चार साल ही शासक किया, शासन किया। इसने स्वयं को खलीफा भी घोषित किया था। यह दरबार में नग्न होकर दौड़ता था तथा स्त्रियों के वस्त्र पहनता था। अंतिम शासक नसीरुद्दीन खुसरो शाह की गाजी मलिक ने हत्या की थी तथा इसके बाद ही तुगलक वंश की स्थापना हुई थी। तो अगर बाज़ार नियंत्रण अगर जैसे सबसे ज़्यादा जो काम किया वो था अलाउद्दीन खिलजी। उस समय जो बाज़ार के जो नियंत्रण था वो बहुत ही अच्छा था। जैसे कि कोई भी तरह का जैसे होता है ठगना, ठगी व्यवस्था का कुछ एक परसेंट प्रचलन नहीं था। क्योंकि ये कहा जाता है कि अलाउद्दीन खिलजी ऐसे साधारण वस्त्र पहन के वो बाज़ार में ऐसे घूमता था। और अगर कहीं भी किसी भी दुकानदार अगर को देख लेता था कि वो नाप तोल कम ले रहा है, जैसे कि आप सामान की जगह कम तोल रहा है तो वो वहाँ पहुँचता था और फिर जो सामान कम हो रहा है तो उसको बराबर करने के लिए वो दुकानदार का मांस कटवा कर उससे तोलता था। तो इस वजह से सारे दुकानदार जो थे वो डरते थे और किसी भी तरह की ठगी व्यवस्था नहीं थी। अगर जो अलाउद्दीन का मंत्री परिषद था तो मंत्री परिषद में जो जो मुख्यमंत्री होते थे, मुख्यमंत्री का जो नाम था वो था दीवान वजारत। और जो शाही आदेश का जो पालन करते थे तो इसके मंत्रिपरिषद में उसे दीवान इंशा कहा जाता था। जो विदेशी, जो विदेश विभाग थे इसके, उसे दीवान रसातल कहा जाता था। ये कुछ एक एक नंबर के क्वेश्चन में मे भी आ सकते हैं, लेकिन जो वन डे एग्ज़ाम वगैरह होते हैं तो इसमें ये चीज़ पूछ लिया जाता है कि जो अलाउद्दीन का मंत्री परिषद था, वजीर वजीर को क्या कहा जाता था? तो वजीर को दीवान वजारत के नाम से जाना जाता था। और बाज़ार जो नियंत्रण अधिकारी थे तो जो बाज़ार का अधीक्षक होता था, जो बाज़ार का अधीक्षक होता था, उसे शहनाए मंडी और बाज़ार नियंत्रण को दीवान रियासत, जो न्याय नेक्स्ट जो न्याय अधिकारी हुआ करते थे तो न्याय अधिकारी को सराय अदल के नाम से जाना जाता था। और जो बाज़ार निरीक्षक थे, बाज़ार निरीक्षक को बरीदे बरीदे मंडी कहा जाता था। और जो गुप्तचर विभाग थे, गुप्तचरों को महयान कहा जाता था। ये था खिलजी वंश। अब हम नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे तुगलक वंश। तुगलक वंश में जो शासक हैं, तुगलक वंश को हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। Thank you class.